एक ऐसा जहाज़ जिसके बारे में सभी का यही कहना था कि यह कभी डूबेगा ही नहीं, लेकिन यह जहाज़ अपना पहला सफ़र भी पूरा नहीं कर पाया। हम बात कर रहे हैं ब्रिटिश पैसेंजर जहाज़ Titanic की। सत्रह मंजिला इमारत जितने ऊंचे, तीन फुटबॉल के मैदान जितने लंबे और पैंतीस सौ से भी अधिक लोगों को अपने गंतव्य तक पहुंचाने की क्षमता रखने वाले इस जहाज़ को बनाने में कुल 26 महीनों का समय लगा था। इस जहाज़ के 26 महीने में बनकर तैयार होने के पीछे 3000 से अधिक लोगों की दिन रात की कड़ी मेहनत का नतीजा था। जब यह विशाल जहाज़ बनकर पूरी तरह से तैयार हुआ, तब इसे देखने के लिए भी लगभग एक लाख से भी ज़्यादा लोग आ चुके थे। इस जहाज़ ने इंग्लैंड के Southampton शहर से अपना पहला सफ़र शुरू किया, लेकिन गंतव्य स्थान तक पहुंचने से पहले ही यह जहाज़ नॉर्थ अटलांटिक के गहराई में जाकर समा गया। जहाज़ के डूबने के इस हादसे में लगभग 1500 से भी अधिक व्यक्तियों की मृत्यु हो गई थी। नॉर्थ अटलांटिक में घटित इस घटना को अभी तक के इतिहास में सबसे खतरनाक घटनाओं में से एक माना जाता है। इस कहानी की शुरुआत 31 मार्च 1909 को हुई थी, जब बेलफास्ट में White Star Line ने एक लग्जरी विशाल जहाज़ बनानी शुरू की। 3000 लोगों ने इस जहाज़ को अपनी कड़ी मेहनत से मात्र 26 महीनों में पूरा कर दिया। जब यह विशाल जहाज़ बनकर तैयार हुआ था, तब एक लाख से भी अधिक लोग इसको देखने के लिए आए थे। कभी किसी ने ऐसा सोचा भी नहीं था कि इतना बड़ा जहाज़ कभी बनकर तैयार होगा और जो तैयार हुआ है वो कभी डूब सकता है। इस जहाज़ की लंबाई आठ सौ बयासी फीट 9 इंच और ऊंचाई करीब 175 फीट थी। उस समय Titanic जहाज़ को बनाने में 7.5 मिलियन डॉलर खर्च हुए थे, जिन्हें यदि आज के हिसाब से देखें तो यह कीमत करीब 145 मिलियन डॉलर तक होगी। जब यह जहाज़ पूरी तरह से बनकर तैयार हुआ, तब ही इसमें छोटा मोटा डेकोरेशन का कार्य चलता ही रहा और अंत में 2 अप्रैल 1912 को यह विशाल और लग्जरी जहाज़ बनकर पूरी तरह तैयार हो चुका था। इसका सफलतापूर्वक परीक्षण करने के बाद 10 अप्रैल 1912 को यह जहाज़ अपने पहले सफ़र के लिए रवाना हुआ। इस जहाज़ को करीब 5507 किलोमीटर तक का सफ़र तय करना था, जो कि इंग्लैंड के Southampton से New York के बीच जाना था। अब Titanic जहाज़ ने अपने सफ़र की शुरुआत की, तब इस जहाज़ पर 908 क्रू मेंबर को मिलाकर कुल पैसेंजर की संख्या करीब 2223 थी, जबकि यह जहाज़ 3500 से अधिक लोगों को एक बार में ले जा सकती थी। इस जहाज़ में कुछ लोगों को तो मात्र इसलिए बैठाया गया था कि व्हाइट लाइन के दो अलग-अलग जहाज़ों में कोयले की कमी हो गई थी और फिर Titanic में पर्याप्त स्थान होने के कारण इन्हें भी इस जहाज़ में शिफ्ट कर लिया गया था। सफ़र के शुरू के चार दिनों तक तो यह जहाज़ बिना किसी समस्या अपने गंतव्य की ओर बढ़ रही थी, लेकिन चार दिन बाद 14 अप्रैल की रात को ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर मनुष्य की इंजीनियरिंग के द्वारा बनाया गया यह जहाज़ कुदरत के बनाए आइसबर्ग यानी पानी पर तैरता बर्फ़ से जा भिड़ा। बर्फ़ के टुकड़े से टकराने के कारण यह जहाज़ निचले हिस्से में एक छेद हो गया और धीरे धीरे जहाज़ पर पानी ने पूरी तरह कब्जा कर लिया। देखते ही देखते इस जहाज़ पर सवार यात्रियों में अफरा तफरी फैल गई। बदकिस्मती से Titanic जहाज़ पर मात्र 20 लाइफ बोट ही मौजूद थे, जो 2223 लोगों को लेकर जाने के लिए पर्याप्त नहीं थे। इस कारण 700 लोगों को ही बचाया जा सका और 1500 से भी अधिक लोगों ने इस हादसे में अपनी जान गंवा दी, जबकि Titanic 64 लाइफ बोट तक का डिजाइन हुआ था। इस हादसे में अपनी जान गंवाने वालों में अधिक पुरुष थे, जिसमें से तीन सौ सैंतीस के ही शव प्राप्त हो सके। जब जहाज़ में पानी भर रहा था और जहाज़ डूब रहा था तो लोगों की जान लाइफ बोट के द्वारा बचाई जा रही थी, जिसमें प्रोटोकॉल के अनुसार बच्चों और महिलाओं को सबसे पहले बचाया गया। जिनके पास फर्स्ट क्लास टिकट था उनमें से 60 परसेंट लोगों को बचा लिया गया, क्योंकि लाइफ बोट उनके करीब ज़्यादा थी। इसके बाद 42 परसेंट सेकेंड क्लास के लोगों को और 25 परसेंट थर्ड क्लास के लोगों को बचाया गया था। कुछ अफवाहें यह भी हैं कि जहाज़ में मौजूद थर्ड क्लास टिकट के लोगों को लाइफ बोट तक पहुंचने ही नहीं दिया गया। इस जहाज़ पर इंसानों के अलावा नौ कुत्ते भी मौजूद थे, जिनमें से दो को सही सलामत निकाल लिया गया था। जहाज़ में पानी के भर जाने पर काफ़ी लोगों ने तैरकर अपनी जान बचाने की कोशिश की, परंतु पानी का तापमान माइनस टू डिग्री होने के कारण वो ज़्यादा समय नहीं बच सके, क्योंकि इतने तापमान में कोई भी साधारण व्यक्ति केवल 20 मिनट तक ही जीवित रह सकता है। इतना सब घटित हो जाने के बाद भी Titanic जहाज़ के म्यूजिक ग्रुप ने हार नहीं मानी। वह अपना साहस दिखाते रहे, सभी का मनोबल बढ़ाते रहे और उन्हें खुश करते रहे। बर्फ़ के टुकड़े से टकराने के दो घंटे चालीस मिनट बाद यानी दो बजकर बीस मिनट के करीब यह पानी में डूब गया और इसे पंद्रह मिनट का समय समुद्र तल तक पहुंचने में लगा था। Titanic जहाज जब डूब रहा था तब दो महीने की मिलिवना डी नाम की एक बच्ची को बचा लिया गया था, जिसकी मृत्यु हाल ही में 31 मई 2009 को संतानवे वर्ष की उम्र में हुई है। यह एकमात्र Titanic जहाज की आखिरी यात्री थी। मात्र कुछ समय में ही इंसान द्वारा बनाए गए सबसे बड़ी चीज़ पूरी तरह से चकनाचूर हो चुकी थी और इस जहाज़ के साथ उन लोगों की उम्मीदें भी डूब गई थी जो अपनों के घर आने का इंतज़ार कर रहे थे। जब यह जहाज़ बर्फ़ से टकराया था तब यह दो भागों में बंट चुका था। यह दोनों टुकड़े आपस में 600 मीटर तक मौजूद थे। यह जहाज़ दो टुकड़ों में कैसे बंटा, यह सभी के लिए अभी तक रहस्य बना हुआ है। यह जहाज़ 1912 में डूब गया था, लेकिन उन्नीस में जाकर इसे ढूंढा गया। मतलब इसे ढूँढने में करीब तिहत्तर वर्ष का समय लगा था। आज तक Titanic पर कई सारी फिल्में और डॉक्यूमेंट्री भी बन चुकी हैं। इन सभी फिल्मों में 18 नवंबर उन्नीस को रिलीज हुई फिल्म Titanic सबसे ज़्यादा हिट रही। इस फिल्म को बनाने में जितना खर्चा आया था, इतना खर्चा तो Titanic जहाज़ बनाने में भी नहीं आया था। मतलब इस जहाज़ को बनाने में जितना खर्च आया था, उसके 40 परसेंट ज़्यादा खर्चा फिल्म बनाने में आया था। इस फिल्म में जैक और रोज नाम के प्रेमी जोड़े को दर्शाया गया है, जो इस जहाज़ में ही पहली बार मुलाकात करते हैं। उनकी यह मुलाकात धीरे धीरे दोस्ती में बदल जाती है और दोस्ती से प्रेम में। यह प्रेमी जोड़ा अपने प्यार में इतना गुम हो जाता है कि जहाज़ पर उपस्थित सभी लोग और जहाज़ का स्टाफ उनको देखने में मग्न हो जाते हैं। इसी कारण उनको आगे आने वाला बर्फ़ का टुकड़ा दिखाई नहीं देता और जहाज़ बर्फ़ से टकरा जाती है। जहाज़ डूबने के हादसे में जैक अपनी जान से हाथ धो बैठता है और रोज समुद्र के किनारे आकर अपनी जान बचा पाती है। इस मूवी में जो बताया गया है वो पूरी तरीके से उस घटना से तो मेल नहीं खाती है, परंतु इनमें से कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो वास्तविक हैं। इस मूवी में जहाज़ के डूबने के बारे में बताया गया है जो पूरी तरह से सही है। इस मूवी में यह भी बताया गया है कि लोग जब डूब रहे थे तब जहाज़ पर उपस्थित मैनेजमेंट द्वारा जहाज़ पर संगीत बजाया जा रहा था, जो कि वास्तविक है। इस मूवी में जो प्रेम कहानी बताई गई है वह पूर्ण रूप से सही नहीं मानी जा सकती है। यह Titanic जहाज़ अपनी पहली यात्रा के शुरू होने के बाद केवल चार दिन में ही ध्वस्त हो गई थी। Titanic मूवी के अनुसार जब यह जहाज़ डूब रहा था उस समय लोगों को शांत करने के लिए वहां का स्टाफ संगीत बजा रहा था। इस Titanic जहाज़ की घटना के बारे में कई इतिहासकार यह मानते हैं कि अगर जहाज़ का ड्राइवर चट्टान को केवल 30 सेकंड पहले देख लेता तो शायद यह हादसा होने से बच जाता। जब इस जहाज़ को बनाया गया था तब इस जहाज़ में चार चिमनियाँ थीं, उनमें से केवल तीन चिमनियाँ ही कार्य कर रही थी। चौथी चिमनी केवल सुंदरता के लिए बनी थी। Titanic का जहाज़ अलग अलग मंजिला बना हुआ था, जिसमें यात्री अलग अलग श्रेणी के अनुसार अलग अलग मंजिल पर बैठते थे। इतिहास में ऐसी घटना पहली बार हुई है जब पूरा जहाज़ पानी में डूब गया था, वो भी केवल एक छोटी सी चट्टान की टकराने की वजह से। समुद्र में यह जहाज़ ऐसे पहाड़ से टकरा गया था जो सौ सालों से समुद्र में तैर रहा था। Titanic फिल्म बनाने में जितना बजट खर्च किया गया था उस समय Titanic जहाज़ की कुल कीमत के बराबर थी। ऐसा भी माना जाता है कि इस जहाज़ में जितने लोग सवार थे उनमें से केवल 700 लोग ही बच पाए थे।
आपको शायद इस बात का अंदाज़ा भी नहीं होगा कि जब यह जहाज़ चट्टान से टकराया था, उसके बाद इस जहाज़ को डूबने में तकरीबन दो घंटे और 45 मिनट का समय लगा था। अब बात करें वर्तमान में Titanic जहाज़ कहाँ पर है, तो दोस्तों वर्तमान में Titanic जहाज़ का मलबा समुद्र में लगभग 12,000 फीट से भी अधिक गहराई में दबा हुआ है। डूबते समय यह जहाज़ दो भागों में टूट गया था। ऐसा माना जाता है कि इस Titanic जहाज़ में तकरीबन 1500 से अधिक लोग मारे गए थे, परंतु ऐसा भी बताया जाता है कि इसमें 700 से ज़्यादा लोग बच भी गए थे। Titanic फिल्म के बारे में इतना कहा जा सकता है कि इस मूवी में जो कहानी बताई गई है वह अब तक की सबसे शानदार कहानी है। Titanic फिल्म में बताए गए प्रेमी जोड़े वास्तविक हैं या नहीं हैं, तो दोस्तों वैसे तो यह कहानी वह किरदार सही है, परंतु मूवी में इसको थोड़ा अलग अंदाज में दर्शाया गया है। Titanic जहाज इंजीनियरिंग का एक अद्भुत करिश्मा था जिसने सबको हैरान कर दिया था, लेकिन हम सबको मालूम है आज तक प्रकृति के सामने किसी की भी नहीं चली, तो फिर ये Titanic की क्या चलेगी।